गणेश पर्व की अखिल विश्व के गणेश भक्तों को मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। श्री गणेश जी से प्रार्थना करता हूं, वे विघ्नहर्ता है। पूरी दुनिया पर, हमारे देश पर, हमारे maharashtra पर कोरोना का संकट है, उसका विघ्न है, उस विघ्न को वो हरे। साथ साथ लगातार हम लोग देख रहे हैं, कभी बारिश होती है, कभी आ, किसी प्रकार की आपत्ति आती है, कभी तूफान आता है। इन सारी आपत्तियों में खड़ा रहने का आत्मबल ईश्वर हमको दे, विघ्नहर्ता हमको दे, हमारे किसानों को दे। और चूंकि वे बुद्धि की भी देवता है, तो ये भी उनसे प्रार्थना है कि हम सभी को सुबुद्धि दे, हमारे हाथों से अच्छे कार्य हो, इस प्रकार की प्रार्थना मैं उनसे करता हूँ।
लेकिन जिस तरीके से मंदिर खोलने पर भी विघ्न है काफी दिनों से, उस विघ्न को हरने के लिए किस तरीके से आप देखते हैं?
देखिए, हमने बार-बार इस बात को स्पष्ट किया है कि मंदिर खोला जाए, maharashtra में हमारी लगातार मांग है। केवल इसलिए नहीं है कि हमको जाकर ईश्वर का दर्शन करना है, हम तो हिंदू हैं, हमारे तो 33 करोड़ देव है, आप में भी हमारे भगवान है और यह दीवार में भी हमारे भगवान है। लेकिन इन मंदिरों पर जो लोग छोटा-छोटा काम करके, अ, अपना जीवन यापन करते हैं, चाहे वो फूल बेचने वाले हो, अगरबत्ती बेचने वाले हो, अ, हल्दी या कुमकुम बेचने वाले लोग हो, प्रसाद बेचने वाले लोग हो, मंदिर के पुजारी हो, मंदिर के सेवक हो, लाखों लोगों की एक अर्थव्यवस्था भी उसके ऊपर टिकी है। और जब हम maharashtra में दारू की दुकान, मदिरालय खोल सकते हैं, तो मंदिर बंद रखने का तुक क्या है, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। तो मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि ईश्वर ये भी सुबुद्धि दे सरकार को। मुझे ऐसा लगता है कि, अ, कांग्रेस का इससे यथार्थ दूसरा कोई हो नहीं सकता। कांग्रेस हमेशा सामंती मानसिकता में जीने वाली पार्टी रही है और अपने आप को महाराजा मानकर, अ, जिस प्रकार से एक परिवार का राज, अ, देश के अंदर रखने की मानसिकता उनकी है, मुझे ऐसा लगता है कि उनको आईना दिखाने का काम पवार साहब ने किया है कि आप समझ लीजिए लोकतंत्र है, आपकी ज़मींदारी समाप्त हो चुकी है और आपकी जो पुरानी, अ, पुण्याई है उसके ऊपर आप ज़्यादा दिन जी नहीं सकते, जनता में जाके काम करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है एक आईना दिखाया पवार साहब ने।